Soya chunks curry बनाने की आपने कई सारी रेसिपीज को ट्राई किया होगा, बट आज मैं आपको soya chunks gravy बनाने की बिल्कुल अलग और नई रेसिपी बताने वाला हूं। इस तरह से आप सब्जी बनाएंगे ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने 100 ग्राम soya chunks लिए हैं और मार्केट में इजली मिल जाते हैं और प्रोटीन से भरपूर होते हैं, तो बाहर से soya chunks ना हार्ड होते हैं। सबसे पहले आपने इनको सॉफ्ट करना है। एक बर्तन में पानी को गर्म कर लीजिए, एक छोटा चम्मच आपने इसमें नमक ऐड करना है और इसके बाद आपने इसमें ना soya chunks ऐड कर देने हैं। बॉईल करने के लिए मैंने इसमें नमक तो डाला है ताकि जब तक ये सॉफ्ट हो इनके अंदर तक नमक का अच्छा टेस्ट आ जाए। तो ओके, देखिए अच्छी तरह से soya chunks को पानी के साथ मिक्स कर लेना है और गैस की फ्लेम हाई करेंगे ताकि जल्दी से बॉयल आ जाए। यहाँ पे बॉयल आ चुका है। अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम कर देनी है। कम से कम सात से आठ मिनट तक इनको मीडियम फ्लेम में बॉयल होने दीजिए। तो लगभग सात मिनट तक मैंने soya chunks को बॉयल कर लिया और आप देख सकते हैं अच्छी तरह से फूल चुके हैं और अच्छे से सॉफ्ट भी हो चुके हैं। इसके बाद आपने इनको एक छन्नी में छान देना है और अच्छी तरह से इनको ठंडा भी कर लेना है। इसके बाद आपने क्या करना है, इनके अंदर ना पानी भर जाता है। तो ये देखिए इस तरह से soya chunks का जो पानी है उसको आपने निचोड़ देना है। थोड़ा बहुत पानी रह जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। तो इसके बाद आपने इनको मैरिनेट करना है। थोड़ा सा नमक ऐड कीजिए, थोड़ा नमक हमने पहले भी डाला था। थोड़ा सा आपने इसमें हल्दी पाउडर ऐड करना है। आधा चम्मच आप इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दीजिए। थोड़ी सी आपने इसमें रोस्ट की kasoori methi ऐड करनी है और एक छोटा चम्मच आपने इसमें धनिया पाउडर ऐड करना है और तीखा करने के लिए थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड किया है। आधा चम्मच आप इसमें जीरा पाउडर ऐड कर दीजिए। थोड़ा सा garam masala powder ऐड करना आपने इसमें। तो मसाले अपने क्वांटिटी के हिसाब से डालने हैं। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में soya chunks बना रहे हैं, मसालों की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। इसके बाद आपने इसमें दही ऐड करना है। तो 100 ग्राम आप इसमें दही ऐड कर दीजिए और दही आपकी ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए, फ्रेश दही का यूज़ कीजिएगा। इसके बाद आपने सारे ingredients को soya chunks के साथ मिक्स कर लेना है। soya chunks को मैरिनेट करके बनाएंगे ना, बहुत ही अच्छा इनके अंदर तक टेस्ट आता है मिर्च मसालों का। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैरिनेट कर लिया है। अब इसके बाद आपको ग्रेवी बनाने के लिए दो प्याज और दो टमाटर चाहिए होंगे। प्याज को आपने रफली काट लेना है, टमाटरों को मोटा मोटा काट लीजिए। थोड़ा सा अदरक, थोड़ा सा आपने हरा धनिया लेना है, साथ में लहसुन और हरी मिर्च का यूज़ करेंगे। यहाँ मैंने कढ़ाई ली है। सबसे पहले इसमें oil ऐड करेंगे। तो ये देखिए एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें oil ऐड कर दिया है। जैसे oil गर्म हो जाएगा, एक छोटा चम्मच साबुत जीरा ऐड करना आपने इसमें। एक छोटा चम्मच आपने इसमें कूटा हुआ साबुत धनिया ऐड करना है। जैसे मसाले थोड़े से चटक जाएंगे, इसके बाद आपने इसमें अदरक, लहसुन और मिर्च ऐड कर देनी है। अदरक को भी आपने रफली काट के डालना है। लहसुन की साबुत कलियां ही डाल दीजिए। थोड़ी देर आपने अदरक, लहसुन और मिर्च को पका लेना है। इसके बाद आपने इसमें रफली कटा हुआ प्याज ऐड कर देना है और गैस की फ्लेम आपने हाई करनी है। हाई फ्लेम में अपने प्याज को तब तक पकाना है जब तक प्याज अच्छी तरह से सॉफ्ट ना हो जाए और प्याज का जो कच्चा टेस्ट है वो भी ख़त्म ना हो जाए। तो ओके, देखिए आप देख सकते हैं प्याज का जो कलर है थोड़ा सा चेंज हो चुका है और प्याज सॉफ्ट भी हो चुका है। अच्छे कलर के लिए आधा चम्मच आपने इसमें हल्दी पाउडर ऐड करना है और आधा चम्मच आप इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कीजिए। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से बहुत ही बढ़िया कलर आता है सब्जी में। मीडियम फ्लेम में आपने मसालों को भी प्याज के साथ थोड़ी देर यहाँ पे पका लेना है। इसके बाद आपने इसमें रफली कटे हुए टमाटर ऐड कर देने हैं और टमाटरों का यूज़ आपने थोड़ा सा कम करना है क्योंकि सब्जी को बनाने के लिए हमने यहाँ पे दही का यूज़ भी किया है।
गैस की फ्लेम हाई कीजिए। हाई फ्लेम में टमाटरों को थोड़ी देर आपने यहाँ पे भून लेना है ताकि टमाटरों का कच्चा और खट्टा टेस्ट है वो खत्म हो जाए। साथ में आपने इसमें आधा चम्मच यहाँ पे नमक भी ऐड कर देना है। नमक डालने से जो टमाटर हैं बहुत ही जल्दी गल जाते हैं, सॉफ्ट भी हो जाते हैं। तो देखिए टमाटरों को भी मैंने भून लिया है यहाँ पे। इसके बाद जो मैंने धनिया लिया था उसको अच्छी तरह से धो के मैंने मोटा मोटा काट के डाल दिया है। और गैस की फ्लेम अब आप मीडियम कर दीजिए। मीडियम फ्लेम में धनिया को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। जब आप धनिया डालेंगे सब्जी में उसको आपने ज़्यादा पकाना नहीं है, ठीक है। ये देखिए सिर्फ मिक्स किया है और धनिया सॉफ्ट हो चुका है। जैसे आपका मसाला ठंडा हो जाएगा इसके बाद आपने मसाले को ग्राइंड कर लेना है। एकदम स्मूथ आपने इसकी ग्रेवी बना लेनी है और पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है इसको पीसने के लिए, क्योंकि प्याज और टमाटर में ऑलरेडी मॉइस्चर रहता है। फिर आपने कढ़ाई लेनी है, थोड़ा सा ऑयल ऐड कीजिए और जैसे ऑयल थोड़ा गर्म हो जाएगा इसके बाद आपने इसमें थोड़े से खड़े मसाले ऐड करने हैं। एक तेज़ पत्ता, एक टुकड़ा आपने इसमें दालचीनी, एक बड़ी इलायची, इसके साथ में आप इसमें दो लौंग ऐड कीजिए, एक छोटी इलायची ऐड करनी है, थोड़ी सी काली मिर्च डालिए, छोटा सा टुकड़ा मैंने इसमें जावित्री ऐड किया है। मसालों को ना हल्का सा गर्म कर लीजिए, ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है मसालों का। जैसे मसाले हल्के से गर्म होना शुरू हो जाएंगे इसके बाद आपने जो पेस्ट बना के रखा हुआ है, जो ग्रेवी बना के रखी वो डाल देनी है। और कुछ भी एक्स्ट्रा मसाला इसमें नहीं डालना है क्योंकि हमने soya chunks में मसालों का यूज़ किया है और थोड़े से मसाले हमने ग्रेवी को बनाने के लिए भी यूज़ किए थे। यहाँ पे हल्का सा मैंने इसमें पानी भी ऐड किया है क्योंकि मसाला जो है मिक्सी ग्राइंडर जार में चिपका रह गया था। अब आपने इस मसाले को ना थोड़ा सा ड्राई ही पका लेना है क्योंकि जब हम प्याज और टमाटर को फिर से ग्राइंड करते हैं उनमें एक कच्चा टेस्ट आ जाता है। तो गैस की फ्लेम आपने हाई रखनी है। डेढ़ से दो मिनट तक आप इस मिक्सचर को ना हाई फ्लेम में पका लीजिए, तभी आपकी ग्रेवी में एक अच्छा टेस्ट निकल के आएगा। और ये देखिए हमारा जो ग्रेवी का मिक्सचर है एकदम ड्राई सा हो चुका है। इसके बाद आपने इसमें मैरिनेट किए हुए soya chunks ऐड कर देने हैं और आपने पानी का यूज़ अभी बिल्कुल नहीं करना है। बॉल में थोड़ा मसाला चिपका रह जाएगा, पलटे की सहायता से उसको मिक्स करके डाल दीजिए। और अब आपने गैस की फ्लेम ना हाई करनी है। हाई फ्लेम में आपने soya chunks को भी मसाले के साथ भून लेना है क्योंकि हमने soya chunks को मैरिनेट करने के लिए दही का यूज़ किया है, मसालों का यूज़ किया है, तो उनको पकाना भी बहुत ही ज़रूरी होता है, तभी ग्रेवी में एक अच्छा टेस्ट निकल के आता है। तो बीच में जब आपने पलटा चलाते रहना है। और के देखिए तीन से चार मिनट तक मैंने soya chunks को हाई फ्लेम में यहाँ पे भून लिया है और अच्छी तरह से ड्राई भी हो चुके हैं। इसके बाद आपने इसमें पानी ऐड करना है, तो गर्म पानी का यूज़ कीजिएगा, ठंडा पानी डालना है। ठंडा पानी डालने से ना सब्जी का टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो ये देखिए तीन से चार कप मैंने इसमें पानी के ऐड कर दिए हैं। अच्छी तरह से पानी को भी मिक्स कर लेते हैं सब्जी के साथ में। अब आपने ना थोड़ी देर सब्जी को और पकाना है ताकि soya chunks के अंदर तक अच्छा ग्रेवी का और मिर्च मसालों का टेस्ट चला जाए। तो ये देखिए सब्जी में यहाँ पे बॉयल आ चुका है। इसके बाद आपने ऊपर से कवर कर देना है। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है, कम से कम आठ से दस मिनट तक मीडियम फ्लेम में पकने दीजिए। देख सकते हैं ग्रेवी यहाँ पे अच्छी तरह से थिक हो चुकी है और हमारी जो soya chunks की जो सब्जी है ना वो तैयार हो चुकी है। वैसे तो जो ग्रेवी वाली सब्जी है ना राइस के साथ ही खाने में अच्छी लगती है, बट आप इसको रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। लास्ट में आपने थोड़ा सा हरा धनिया बचा के रखना है, बारीक काट के उसको डाल देना ऊपर से। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते अगली नई वीडियो के साथ। Thank you.